नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Vloger Sparsh rail news network में और मैं हूं आपके साथ Sparsh Sinha. और इस वक्त की एक बड़ी खबर हम आपको बता दें, गोला गोकर्णनाथ से निकल कर आ रही है, जहां पर डिरेलमेंट हो गया है। जी हां, ब्रॉडगेज होने के पश्चात इस रेल प्रखंड पे पहली बार शायद ऐसी खबर आई है जब आ, मैलानी लखनऊ रेल प्रखंड पे किसी रेलवे स्टेशन पर ट्रेन का डिरेलमेंट हुआ है। हालांकि आपको बता दें जो डिरेलमेंट है वो मालगाड़ी का हुआ है, किसी भी पैसेंजर ट्रेन का नहीं हुआ है। मामले की बात करें तो पूरा मामला है gola gokarannath railway station का। देर शाम आज मालगाड़ी प्लेटफॉर्म नंबर तीन के बाद चौथे ट्रैक पर खड़ी हुई थी और बताया जो जा रहा है, पहली जो सूचना निकल कर आ रही है उसके अनुसार एक तकरीबन चौवन बोगियों की मालगाड़ी में से एक जो कोच है उसका डिरेलमेंट हो गया है। हालांकि इस डिरेलमेंट की तस्वीर जो है वो ताज़ा सबसे एक्सक्लूसिव तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं और आप सामने देख सकते हैं एक बोगी पूरी पूरी जो बताई जा रही है कि पूरी पूरी बोगी जो है वो एक ओर झुक गई है और धंस गई है। आप उसका पहिया भी देख पा रहे होंगे, अलग से व्हील जो है वो आपको नज़र आ रहा है। हालांकि इसके बाद खबर यह भी कहीं ना कहीं प्राप्त हो पा रही है सूत्रानुसार कि आ, उचित कार्रवाई करते हुए जो अन्य बोगी जो सही सलामत थी उन्हें हटाकर इस बोगी को अलग कर दिया गया है और पूरी मालगाड़ी को मेन लाइन पर कर दिया गया है शिफ्ट। फिलहाल हालांकि दोस्तों यह कहना गलत नहीं होगा कि बहुत बड़ा एक हादसा होने से बच गया है, हादसा टल चुका है। हालांकि साफ तौर पर जिस तरह से आप तस्वीर देख पा रहे होंगे कि एक पूरा पूरा व्हील जो है वही अलग होकर आपको अलग स्थान पर पड़ा हुआ नज़र आ रहा है। और वहाँ जो प्रत्यक्षदर्शी जो लोग थे, मेरी कुछ लोगों से बात हुई तो उन्होंने बताया कि कहीं ना कहीं जब ये डिरेलमेंट हुआ है तो धूल का जो गुबार उठा, जाहिर तौर पे नीचे भी आप जानते हैं पूरा बैलास्ट ही है, तो जो धूल का गुबार उठा वो वाकई देखने लायक था और कहीं ना कहीं एक माहौल जो था वो उस वक्त का जो माहौल रहा वो बड़ा संवेदनशील बन चुका था। बहरहाल बहरहाल इस डिरेलमेंट के चलते जीरो चौवन बानबे जो सीतापुर मैलानी पैसेंजर है उसको भी lakhimpur railway station पर तकरीबन पच्चीस से तीस मिनट रोका गया। इसी तरह से संचालन अवधि में थोड़ा सा ब्रेक लगा, पुनः संचालन शुरू हुआ, लाइन क्लियर हुई। और सबसे महत्वपूर्ण यह है कि कोई भी जान माल का खतरा, जान माल का कोई नुकसान नहीं हुआ है, ये अपने आप में सबसे महत्वपूर्ण है। बहरहाल पहली सूचना के रूप में यह जानकारी आप सभी के बीच हम आपको दे रहे हैं। सबसे पहले आपके अपने YouTube channel Vloger Sparsh पर इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिए और लाइक कीजिए। आगे अगर कुछ इसमें अपडेट निकल कर आती है तो हम आपको ज़रूर से देंगे। बहरहाल अपना सपोर्ट हमेशा बनाए रखिए। नमस्कार।